मेरा whatsapp कोई और चला रहा है, कैसे पता करें? whatsapp Hack Hai Ya Nahi Kaise Pata Kare? इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको सारी जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों whatsapp में एक न्यू अपडेट आया है, एक whatsapp को हम चार मोबाइल में चला सकते हैं। अब इस अपडेट का कुछ लोग गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं आपके साथ में। मान लीजिए आपका दोस्त है या आपका फैमिली मेंबर है, वो आपसे मोबाइल मांगेगा कुछ मिनट के लिए और आपके whatsapp को अपने मोबाइल में लॉगिन कर लेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, वो मोबाइल आपको वापस दे देगा। अब एक नंबर से आपके मोबाइल में तो whatsapp चल रहा है, अब उसी सेम नंबर से दूसरे मोबाइल में भी whatsapp चलेगा आपके दोस्त के, और सारे मैसेज, सारी chat, सारे फोटो वीडियोस उसके whatsapp पर भी जाएंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा। वो आपकी chat देख देख कर मजे लेगा और आपकी जो प्राइवेसी है दोस्तों उसका पूरा के पूरा कबाड़ा हो जाएगा। ठीक है, तो आप पता कर सकते हैं कि आपका whatsapp Hack Hai Ya Nahi, आपके नंबर से किसी और मोबाइल में whatsapp चल रहा है या नहीं। अगर चल रहा होगा तो आप उसे बंद भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आपका whatsapp हैक है तो आप उसे बंद कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं पता कैसे करेंगे कि आपका whatsapp हैक है या नहीं, दूसरे मोबाइल में लॉगिन है या नहीं। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने whatsapp को ओपन करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ आपको एक सेटिंग मिलेगी लिंकेड डिवाइसेस, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपके whatsapp में इस तरह से दिखाई दे रहा है, मतलब आपका whatsapp सेफ है, हैक नहीं है, आपका whatsapp किसी और मोबाइल में लॉगिन नहीं है। अब आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपका whatsapp सेफ है। ठीक है, अब यहाँ पर मेरे पास दूसरा मोबाइल है, आ, यहाँ पर मैं थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं आता हूँ लिंकेड डिवाइसेस में। अगर दोस्तों आपके whatsapp में लिंकेड डिवाइसेस वाले ऑप्शन में यहाँ पर इस तरह से एंड्रॉइड लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं डिवाइस स्टेटस इस तरह से एंड्रॉइड लिखा हुआ है, इसका मतलब दोस्तों ये है कि आपका whatsapp किसी और मोबाइल में भी लॉगिन है, जो कि एक एंड्रॉइड मोबाइल है, 11 वर्जन है। आपका whatsapp हैक हो गया है, किसी और ने आपके whatsapp को अपने मोबाइल में लॉगिन कर लिया है, आपको पता भी नहीं। अब आपकी जितनी भी chat होंगी, जितने भी मैसेजेस, फोटोज, वीडियोस होंगे, सारे के सारे उसके पास जाएंगे। यानी कि अगर आपको कोई मैसेज करेगा तो नोटिफिकेशन आपको भी आएगा और उसको भी आएगा। इस तरह से दोस्तों आपका whatsapp जो है वो हैक हो जाएगा। ठीक है, तो आप इसे बंद कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पर दोस्तों दो तरीके होते हैं। यहां पर एंड्रॉइड लिखा हुआ है, यानी कि मोबाइल में whatsapp चल रहा है, दूसरे मोबाइल में आपका। ठीक है, अगर दोस्तों यहां पर, अ, गूगल क्रोम लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं इस तरह से गूगल क्रोम और विंडोज लिखा हुआ है, इसका मतलब जो आपका whatsapp है वो लैपटॉप में या कंप्यूटर में भी चल रहा है। ठीक है, तो आप इसे बंद कर सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है, लॉगआउट पर क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप लॉगआउट करेंगे दोस्तों सामने वाले के लैपटॉप कंप्यूटर से आपका whatsapp बंद हो जाएगा। अब जो भी नोटिफिकेशन मैसेजेस आएंगे वो सिर्फ आपको आएंगे, उसके पास नहीं जाएंगे। ठीक है, इसी तरह से दोस्तों अगर आपके whatsapp में यहाँ पर एंड्रॉइड का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ से भी आप इसे बंद कर सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट सीन भी देख सकते हैं, लास्ट, लास्ट वो एक्टिव कब था, आपका whatsapp कब यूज कर रहा था।
आपको यहाँ पर टाइम भी दिखाई देगा, आप देख सकते हैं लास्ट एक्टिव टुडे बारह बजकर उनचालीस मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर आप एंड्रॉइड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन मिलेगा। लॉगआउट पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों सामने वाले के whatsapp से जो आपका whatsapp है वो लॉगआउट हो जाएगा, बंद हो जाएगा। इस तरह से आपका whatsapp सेफ हो जाएगा। तो अगर आप इस तरह से चेक कर लेते हैं आपका whatsapp Hack Hai Ya Nahi, और आपको पता भी चल जाएगा और आप उसे बंद भी कर पाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।